हलो दोस्तों आप सबका स्वागत है मेरे चैनल अविनाज शेर केर में तो दोस्तो हम एक एंटिटेंडरफ का त्रीटमेंट देखने वाले हैं जो है एक मैटेल्स के कम्पनी का उसका नाम है Scalp Pure Antidandruff Treatment तो दोसों तो मैं इसको आपको आज बस बताऊंगा कि कैसे करते हैं और क्या-क्या प्रोडकुस में यूज होते हैं तो फर्स्ट यह होता है Scalp Pure का स्क्रब सबसे पहले आपको इसे आपके ड्राय बालो में विदाउट वाश यह रूट में अप्लिकेशन करना है और अच्छे से Head Massage देना है इसकी प्राइजिंग है 650 रूपीज और यह 6 आते है 25 ml के तो आपको एक इसमें दो तो एटलिस हो जाते है तो इसे लगा कि आपको इसे लगा कि आपको दो से तीर में अच्छे से Head Massage कर लेना है बालो में और उसके बाद आपको करना है उसके ब दोस्तों यह बहुत effective है यह scrub से जो भी dandruff root में चिपका होता है वह पूरा उपर आ जाता है और फिर उसके बाद आप अच्छे से shampoo कर लेते हो जो की है Xcalpure का anti dandruff shampoo बहुत अच्छा प्रोड़क है दोस्तों इससे चार प्रॉब्लम सॉट आउट होती है जिनके बालों के ऊपर डैंडरफ एकसे सॉइल इचिनेस ओडर वैसी स्मेल आना तो वह सारे प्रॉब्लम को यह सॉट आउट करता है दोस्तों और यह 1075 रूपीज का है बहुत अच्या प्रोड़क है यह मैट्रिश कमक्पनी का है तो आप दोस्तों इससे यूज कर सकते हो SPA में तो यह 4 प्रोड़क आपको यूज कर सकते हो AHIR SPA में तो दोस्तों इसका result भी काफी अच्छा है और वह काम भी वेते करता है तो उसके बाद वाष्ख होने के तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है तो दोस्तो ध्यान दो ये प्रोडक्त बहुत अच्छा है इसको आपको लेंथ में लगाना है आप इसके साथ हेड मसाज दे सकते हो हेड मसाज देने के बाद अच्छे से स्टीम दे सकते हो स्टीम देने के बाद आपको बस प्लेन र होते ही आपको यह जो स्केल्प का टॉनिक है या स्केल्प सिरम है वह आपको रूट में लगाना है वेट हेर में उसके बद आप ड्राइ करके पैलल ब्रश कर सकते हो तो दोस्तों यह बैक्टिरिया को फेलने देता बालों को अच्छा रखता है और बालों में मॉइस्चर भी स्केल्प को सूधीन करने का काम करता है और हाइड्रेट करता है आपके स्केल्प को तो दोस्तों आप यह यूज कर सकते हो तो दोस्तों यह प्रोड़क्त काफी हद तक अच्छा है जो बहुत जादा लोग इसे यूज करते है डैंडर्फ के लिए और यह मैट्रस कंपोनी क तो आप भी इसे ट्राइ कर सकते हो बहुत अच्छा प्रोड़क है ज्यादा इफेक्टिव भी है तो आप यह यूच्ज कर सकते हो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज लाइक शेर और कमेंट करना ना भूलिए दोस्तों तो मैं और अच्छे कर दो सकते हैं